नमस्कार। आज के इस स्ट्रॉन्ग सेशन के बाद आइए अब देखते हैं किस तरह से बने nifty और bank nifty के चार्ट स्ट्रक्चर और वो कौन से दो स्टॉक्स है जिसमें हमको एक अच्छा एक्शन आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकता है। तो पहले बात करते हैं nifty की। आ, कल के ज़बरदस्त सेल ऑफ के बाद आज मार्केट ने एक अच्छा बाउंस बैक दिखाया और nifty में करीब हमने ग्यारह नौ सौ के थोड़ा सा नीचे क्लोज देखा है। करीब 120 पॉइंट के आसपास की एक शानदार बढ़त हमने nifty में आज देखी है और bank nifty में भी हमने करीब 700 पॉइंट का एक स्ट्रॉन्ग अपमूव देखा है। करीब 24,750 के आसपास का एक एक अपमूव वहाँ तक का बैंक bank nifty में हमको देखने को मिला है। तो 24,750 के आसपास का आज का क्लोज है bank nifty का। और दोनों इंडेक्स में ओवरऑल बहुत स्ट्रॉन्ग एक मोमेंटम देखने को मिला पूरे दिन भर। जहाँ तक टेक्निकल सेटअप का सवाल है तो वोलेटिलिटी जैसे हमने प्रीवियस वीडियोस में भी कहा था कि वोलेटिलिटी इस वीक में भी पूरे बरकरार रहेगी, क्योंकि नेक्स्ट वीक में हमको यूएस के इलेक्शन का आउटकम एक्सपेक्टेड है, तो ऑब्वियसली मार्केट में फ्लक्चुएशन रहेगा। और इस वीक में हमारा मंथली फ्यूचर ऑप्शन का एक्सपायरी भी है गुरुवार के दिन, तो वो भी एक प्रेशर मार्केट पे बना रहेगा। लेकिन जहाँ तक nifty का सपोर्ट और रेजिस्टेंस का सवाल है तो nifty में हमको अभी जो एक दायरा नज़र आ रहा है तो उसी दायरे को अभी भी nifty में मेंटेन किया हुआ है। जो लास्ट वीडियो में हमने बताया था कि ग्यारह हज़ार सात सौ, सात सौ तीस एक सपोर्ट जोन है और on the higher side twelve thousand, twelve thousand thirty एक रेजिस्टेंस जोन है। तो nifty अभी भी ब्रॉडली उसी दायरे में बना हुआ है और जब तक इस दायरे के बाहर नहीं निकलता तब तक कोई डायरेक्शनल मूव हमको नहीं मिलेगा। तो इमीडिएट सपोर्ट की अगर हम बात करें तो 11,730 के आसपास nifty का सपोर्ट है और on the higher side Nifty का जो एक रेजिस्टेंस आएगा वो करीब 12,000 और 12,030 इस लेवल्स के आसपास आएगा। जहाँ तक bank nifty का सवाल है तो bank nifty में हमने जो रेंज लास्ट वीडियो में बताया तो उसी रेंज को अभी भी bank nifty मेंटेन कर रहा है। हालांकि कल एक हमने एक सेल ऑफ देखा था ज़रूर इंडेक्स में, लेकिन आज इक्वली शार्प बाउंस बैक देखा है। तो broadly twenty four thousand two hundred on the lower side और twenty five thousand on the higher side, ये एक रेंज बना हुआ है bank nifty का। और पच्चीस हज़ार के ऊपर अगर bank nifty सस्टेन होता है तो फिर एक डायरेक्शनल मूव उसमें हमको मिल सकता है ऊपर की तरफ। लेकिन अभी के लिए ये एक ब्रॉडर एक 800 पॉइंट का रेंज बना हुआ है bank nifty का। तो on the lower side bank Nifty का अभी इमीडिएट जो पहला सपोर्ट बनेगा वो करीब चौबीस हज़ार छः सौ के आसपास का बनेगा और उसके नीचे फिर चौबीस हज़ार दो सौ का एक सपोर्ट आएगा। On the higher side bank Nifty का इमीडिएट जो रेजिस्टेंस अभी है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास है और सेकंड रेजिस्टेंस twenty five thousand three fifty के आसपास आएगा। तो ब्रॉडली अंडरटोन तो अभी भी ओवरऑल बुलिश बना हुआ है, कोई बड़ा वीकनेस अभी भी इंडेक्स में नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि दोनों ही जैसे मैंने रेंज बताया उसको अभी भी दोनों ही इंडाइसेस ब्रॉडली मेंटेन कर रहे हैं। तो उस रेंज के बाहर अगर निकलेंगे इंडेक्स तो फिर हम आगे आगे आने वाले कुछ डायरेक्शनल मूव्स की बात करेंगे। But for the time being ये कुछ लेवल्स है जिसपे nifty और bank nifty के, के स्पेसिफिक जिस पे ट्रेडर्स थोड़ा कीनली वॉच कर सकते हैं। जहाँ तक स्टॉक पिक्स का सवाल है तो दो स्टॉक है जो हमको अच्छे लग रहे हैं और जिसमें आज हमने एक अच्छा ज़बरदस्त एक ट्रैक्शन भी देखा है। तो पहला स्टॉक है कोटक बैंक। कोटक बैंक में हमने करीब फिफ्टीन नाइन्टी के आसपास का आज क्लोज देखा है और एक ज़बरदस्त बारह तेरह परसेंट की एक स्ट्रॉन्ग अपमूव हमने आज कोटक बैंक में देखा है। हालांकि पिछले कुछ दिनों से ये स्टॉक रिपीटेडली एक अटेम्प्ट कर रहा था ऊपर आने का, लेकिन एक रेंज में फंसा हुआ था। तो आज एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट हमको देखने को मिला है। और अभी ये स्टॉक में जो स्ट्रैटेजी टेक्निकली मुझे जो लग रहा है अपनाना चाहिए वो बाय ऑन डिप्स का स्ट्रैटेजी होना चाहिए। तो कोई भी हल्की सी गिरावट अगर कोटक बैंक में आती है, मान लीजिए 20 से 25 रुपए तक की गिरावट अगर कोई करंट प्राइस से आती है तो उसमें खरीदारी का मन बनाना चाहिए। और जो स्टॉप लॉस मेंटेन करना है ऑन the lower side वो ब्रॉडली फिफ्टीन फोर्टी के आसपास का होगा। On the higher side Kotak bank में जो टारगेट बनेंगे वो बहुत स्ट्रांग और एग्रेसिव टारगेट्स लग रहे हैं आने वाले कुछ दिनों में। तो ऊपर में हमको 1680 से 1700 तक के टारगेट्स भी कोटक बैंक में देखने को मिल सकते हैं। तो ब्रॉडली ये एक उसका रेंज लग रहा है कोटक बैंक का आने वाले कुछ दिनों के लिए, लेकिन चार्ट स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग लग रहा है। ऊपर में जैसा मैंने कहा कि 1680 का एक लेवल पॉसिबल है, लेकिन जैसा कि आज हमने बहुत बड़ा एक अपमूव एक ही सेशन में देखा है तो हो सकता है थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग या छोटा मोटा एक रिट्रेसमेंट हमको देखने को मिले, तो थोड़ा डिप में अगर ये स्टॉक मिले तो that would be an ideal thing to do to accumulate the stock on the dips. तो ये एक स्टॉक है जो हमको अच्छा लग रहा है। दूसरा स्टॉक जो हमको स्पेसिफिकली अच्छा लग रहा है वो है ऑटो इंडेक्स है मारुति। मारुति में आज हमने करीब सात हज़ार एक सौ साठ के आसपास का क्लोज देखा है और इसमें भी आज दिन भर एक पॉजिटिव मोमेंटम हमने देखा है। और पिछले कुछ दिनों से ये स्टॉक अपने फाइव डे, थर्टीन डे और ट्वेंटी सिक्स डे एवरेज के ऊपर कंसिस्टेंटली मेंटेन भी कर रहा है और इवन इसका तीनों एवरेज इसका जो सेटअप है वो भी पॉजिटिवली प्लेस्ड है। तो मारुति में हमको लगता है कि ये जो चार्ट पैटर्न भी बना है और based on these average averages reading यहाँ पे एक अच्छा ट्रैक्शन ऊपर की तरफ डेवलप हो सकता है आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में। तो इसमें भी अगर कोई बीस से चालीस रुपए तक की अगर कोई गिरावट आती है तो उसमें एक आइडियली उसमें खरीदारी का मन बनाना चाहिए। On the higher side Maruti में जो टारगेट बने हों करीब सात हज़ार चार सौ पचास तक के टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं, थोड़े पोजिशनल टारगेट्स है ये। और on the lower side Maruti में जो स्टॉप लॉस हमको मेंटेन करना है वो करीब सात हज़ार पचास के आसपास का होगा। तो वो स्टॉप लॉस भी थोड़ा सा ब्रॉड है क्योंकि मार्केट में आजकल बहुत हेवी फ्लक्चुएशन भी देखने को मिल रहा है। तो ब्रॉडली ये एक कुछ लेवल से मारुति के लिए, लेकिन जिस तरह का इसका एक चार्ट सेटअप बना है तो वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंडिकेशन उसमें टेक्निकली लग रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि इसमें आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में एक ज़बरदस्त एक्शन हमको ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है। तो ये दो स्टॉक्स है ब्रॉडली जिसपे ट्रेडर्स थोड़ा ध्यान रख सकते हैं, एक है कोटक बैंक और मारुति।